वीडियो में हम बात करने वाले हैं CH-W versus WB-W Central Hind women's versus Wellington Blaze women's Dream11 women's Super Smash T20 का ये मैच नंबर जो है सत्रह है। ये मैच जो है दस बज के तीस मिनट पे स्टार्ट हो रहा है, तो टाइमिंग का स्पेशली ध्यान रखिएगा। और इसके पहले जो है इस वेन्यू पे जो है मेंस के टी ट्वेंटी मैचेस होंगे, जो कि Super Smash के ही जो है मैचेस हैं। तो यहाँ पर उस मैच के हो जाने के बाद जो है ये वाला मैच दस बज के तीस मिनट पे स्टार्ट होगा। यहाँ पर टाइमिंग का आपको ध्यान रखना है, थोड़ा सा डिले भी मैच स्टार्ट हो सकता है अगर मेंस वाले मैच में जो है कुछ अगर ऐसा हो, हो जाए तो। और दूसरी तरफ अगर आप देखोगे ना, दोनों ही टीम की यहाँ पर हम फुल प्रिडिक्शन करने वाले हैं, कौन से बेस्ट प्लेयर हैं, आपको कौन सी टीम विन जो है करेगी, उसको फेवरेट करके अपनी टीम बनानी है, सभी कुछ इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को मेरे भाई पूरा देख लो यार, बहुत सारी नॉलेज आपको मिलेगी और बहुत कुछ जो है सीखने के लिए मिलेगा। डायरेक्टली हम मैच के बारे में बात करते हैं। Central Hind women's versus Wellington Blaze women's match number सत्रह, दस बज के तीस मिनट पे Mclean Park जो है Napier के वेन्यू पे ये मैच स्टार्ट हो रहा है। यहाँ की अगर मैं पिच रिपोर्ट की बात करूँ, बैट फ्रेंडली जो है विकेट आपको देखने के लिए मिलता है, फास्ट बॉलर्स को एडवांटेज रहता है। लेकिन ये सारी जो चीज़ें हैं ना वो होती हैं मेंस टी ट्वेंटी के लिए, क्योंकि दोनों ही टीम अच्छी होती है, स्ट्रांग होती है, जबकि वुमेंस वाले में उलटफेर होता है। एक तो वुमेंस के मैचेस में ज़्यादा रन नहीं बनते, दूसरी तरफ अगर आप देखोगे ना एक टीम बहुत ही स्ट्रांग होती है और एक टीम जो है थोड़ी सी जो है बेलो होती है। तो यहाँ पर सेंट्रल हिंड्स की जो टीम है ना ये थोड़ी सी अच्छी परफॉर्म नहीं कर पाती है। वेलिंगटन ब्लेज वुमेंस का अगर आप रिकॉर्ड भी देखोगे ना बहुत अच्छा रिकॉर्ड है और यही टीम जो है फेवरेट रहने वाली है। आप इसी टीम को जो है फेवरेट करके अपना जो है टीम क्रिएट करिएगा। यहाँ पर जो भी टीम जो है टॉस विन करे और जो है बैट फर्स्ट करे या फिर जो है पहले बॉल करे, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ पर वेलिंगटन ब्लेज की ही टीम को जो है आपको फेवरेट करना है। इस वेन्यू पे अगर आप देखोगे सिर्फ और सिर्फ एक ही मैच हुआ है वुमेन्स टी ट्वेंटी का, और ये मैच जो है जो खेला गया है 2021 में खेला गया है। यहाँ पर बैट सेकंड करने वाली टीम ने विन किया है। डोमेस्टिक लेवल के मैचेस के रिकॉर्ड्स यहाँ पर अवेलेबल नहीं है, हुए तो हैं लेकिन अवेलेबल नहीं है वुमेन्स के मैचेस। हेड टू हेड की रिकॉर्ड की अगर बात की जाए, टोटल 21 टी ट्वेंटी मैचेस हुए हैं दोनों ही टीम के बीच में। अगर आप देखोगे ना हेड टू हेड में टोटल 21 मैचेस हुए हैं। 21 मैचेस में सिर्फ दो मैच जो है सेंट्रल हिंड्स की टीम ने विन किया है, जबकि 19 बार जो है वेलिंगटन ब्लेज वुमेन्स की टीम ने विन किया है। लास्ट फाइव अगर आप हेड टू हेड के रिकॉर्ड देखोगे, वेलिंगटन ब्लेज वुमेन्स की टीम ने जो है सारे मैचेस विन किए हैं। इसीलिए मैंने आपको पहले ही बोला कि वेलिंगटन ब्लेज वुमेन्स का रिकॉर्ड बहुत ही अच्छा है। ये जो है 100 में से अंठानवे परसेंट जो है मैच ये टीम विन करती है और बहुत ही अच्छा जो है इसका रिकॉर्ड रहता है किसी भी टीम के अगेंस्ट में। वैसे अगर आप देखोगे ना इस सीजन सेंट्रल हिंड्स की टीम जो है काफ़ी कमाल का खेल रही है, बैक टू बैक अपनी जो है तीन मैचेस विन करके आ रही है और ये उसके पहले के लास्ट ईयर का मैच है। तो तीन मैच जो है बैक टू बैक विन करना यार बहुत बड़ी बात है, अच्छी बात है।
पॉइंट्स टेबल में फर्स्ट पोजीशन पे है। वेलिंगटन ब्लेज की टीम भी अगर आप देखोगे ना तो ये टीम भी पाँच मैचेस खेली है, तीन मैच विन किया है, एक मैच लॉस किया है और एक मैच इनका नो रिजल्ट रहा है। अभी ये पॉइंट्स टेबल में सेकंड पोजीशन पे है। तो डेफिनेटली मुझे लगता है यहाँ पर इन दोनों ही टीम का जब मैचेस होंगे तो यहाँ पर जो है वेलिंगटन ब्लेज टीम जो है विन करने वाली है। लास्ट फाइव मैच में सेंट्रल हिंड्स की टीम ने भी जो है अच्छा खेला है और वेलिंगटन ब्लेज की भी टीम ने अच्छा खेला है। लास्ट फाइव मैच यहाँ पर आपने आपने आ, हमने आपको दिखाए हैं। अब हम बात करते हैं प्लेइंग इलेवन की। तो देखो 12-12 मेंबर का स्क्वाड जो है अनाउंस हुआ है और कोई भी चेंजेस नहीं है। सबसे बड़ी चीज़ है कि दोनों ही टीम की तरफ से कोई भी ऑफिशियल चेंजेस अभी तक नहीं आया है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। चाहे इनके इंस्टाग्राम पे आप जाके देख लो या फिर ट्विटर हैंडल पे जाके देख लो, सेम प्लेइंग इलेवन जो है बताई गई है, सेम स्क्वाड बताई गई है और उस स्क्वाड के हिसाब से यही प्लेइंग इलेवन जो है जो मैं आपको बता रहा हूँ रहने वाली है। सेंट्रल हिंड्स की प्लेइंग इलेवन की बात की जाए, एंड डॉट के साथ में आपको होली एर्मिटेज ओपन करते हुए मिलेंगी। वन डाउन पे टी न्यूटन है, उसके बाद हैना रो है, मलाइका गर्ग है, जी एटिंगसन है, के एन टोमिनसन है, रोजमेरी मैर है, फ्लोरा डेवनसायर है, स्तुति कुमार है और क्लाउडिया ग्रीन है। सेंट्रल हिंद वोमेन्स की प्लेइंग इलेवन है। प्लेयर रोल में अगर आप देखोगे मोस्टली आपको जो है राइट हैंडेड बैटर मिलेंगी। वेलिंगटन ब्लेज वोमेन्स की बात की जाए, आर बंस के साथ में जे फाइडन आपको ओपन करते हुए नजर आएंगी। वन डाउन पे अमीलिया कैर हैं, उसके बाद जी प्लाइमर है, लीजा कैस्पर्क है, जेसिका कैर है, केट चैलेंडर है और जी सिम्स है, निकोला बर्ड है और यहाँ पे एन कॉर्ड है और सारा जेटली है। तो ये वेलिंगटन ब्लेज वुमेन्स की प्लेइंग इलेवन हो गई, ये जो है सेंट्रल हिंड्स की प्लेइंग इलेवन हो गई। दोनों ही टीम की playing eleven with batting order player role हमने जो है यहाँ पर आपके साथ में शेयर किया है। अब प्लेयर की परफॉर्मेंस की बात की जाए, नेटेलिया डॉट जनरली अगर आप देखोगे 25-30 रन करती हैं, ठीक ठाक रिकॉर्ड है। अगर आप हेड टू हेड में भी देखोगे ना, 23 मैचेस में 26 का एवरेज है और इनकी टीम की तरफ से यही एकमात्र आपको बढ़िया बैटर मिलती हैं। हॉली एर्मिटेज अपने दिन पे अच्छा करके दे सकती है, बॉलिंग भी करा लेती है, तो ये एडवांटेज जाएगा। टी न्यूटन बढ़िया ऑप्शन है, ये भी बॉलिंग करा लेती हैं, लेकिन रिसेंट में बॉलिंग कराते हुए नहीं दिखाई दी हैं। हैना रो तो एक कंप्लीट बॉलर हैं, लेकिन टॉप ऑर्डर में भी आ रही हैं और बैट भी कर ले रही हैं, जो कि एक एडवांटेज इनको दिलाता है और डेफिनेटली आपको अपनी टीम में लेके जाना चाहिए। उसके बाद आती है जी अटेंशन, ये भी ठीक ठाक प्लेयर है। अगर आप देखोगे ना तो बैट बॉल दोनों से परफॉर्म करती है, मुझे लगता है अच्छा परफॉर्म करके आपको दे सकती है। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो रोजमेरी मेयर ग्रैंड लीग की टीम में मेरे भाई ट्राई करना, ये जिस दिन चलती है ना उस दिन कोई नहीं चलता, गुच्छों में विकेट निकालती है, ध्यान रखिएगा। स्तुति कुमार एक विकेट और जो है क्लाउडिया ग्रीन एक विकेट, फ्लोरा डेवनशायर पूरे ओवर मिलेंगे या नहीं मिलेंगे ये भी इनका कंफर्म नहीं है, तो इनको इग्नोर ही करना, क्लाउडिया ग्रीन को भी इग्नोर करना, स्तुति कुमार को कुछ ग्रैंड लीग की टीम्स में लेके जा सकते हो। ये लास्ट मैच की जो है सेंट्रल हिंड्स की बॉलिंग है, कम ओवर का जो है मैच हुआ था, मात्र, मात्र आठ ओवर का मैच हुआ था। लास्ट मैच जो इनका हेड टू हेड में खेला गया था।
हेड टू हेड में नहीं खेला गया था, जिस टीम के अगेंस्ट में खेला गया था। तो ये इनका जो है लास्ट मैच का बॉलिंग है, यहाँ पर आप देख सकते हो किसने कौन सा ओवर डाला था। वेलिंगटन ब्लेज वोमेन्स की बात की जाए, आर बंस ठीक ठाक प्लेयर है, कमजोर बॉलर बाकी अटैक करती है और 30-35 रन करती है, इससे ज़्यादा जो है स्कोर बहुत ही रेयरली करती है। फाइडन बढ़िया प्लेयर है, अगर ये जो है टिकी रही तो ये सामने वाली प्लेयर जो है स्कोर नहीं कर पाएगी। दूसरी तरफ Amelia Kerr number one option रहने वाली है, हर मैच में परफॉर्मेंस देती हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन मैं आपको बता रहा हूँ पचास परसेंट से ऊपर लोग जो है जो है अभी तक इनको बनाए हुए हैं और आपको स्मॉल लीग में लगभग सारे लोग इन्हीं को सीवीसी करते हुए आपको मिलेंगे। हेड टू हेड के रिकॉर्ड, वेन्यू रिकॉर्ड भी इनके आप देख सकते हो। यहाँ पर लीजा कैस्पर भी बढ़िया ऑप्शन है, हर मैच में विकेट लेके जाती है, विकेट टेकिंग ऑप्शन है और टीम को अगर जरूरत पड़ी तो आपको जो है बैट भी करके ये प्लेयर दे सकती है। Jessica Kerr wicket taking option है, ध्यान रखिएगा, अच्छी ऑप्शन है। और अभी मैं देख रहा हूँ ना एक चीज़ कि जितने भी वोमेन्स की प्लेयर्स हैं ना वो सारी की सारी जो है अब हल्का फुल्का बैट भी कर ले रही हैं। निकोला बर्ड एक ठीक ठाक ऑप्शन है, हर मैच में विकेट लेके जा रही हैं, अपनी टीम में आप लेके जा सकते हो। बाकी सारा जेटली को यार इनको भी रख लेना, ये भी विकेट टेकिंग ऑप्शन है और विकेट्स निकालती हैं। ये लास्ट मैच की वेलिंगटन ब्लेज वोमेन्स की जो है बॉलिंग डिटेल्स है। एक विकेट निकोला बर्ड, दो विकेट लीजा कैस्पर, एक विकेट सारा जेटली, एक विकेट जेसिका कैर। और यहाँ पर अगर आप देखोगे ना, अमीलिया कैर ने पूरे चार ओवर डाले थे, मात्र बाईस रन दिया था। इनको जो है संभाल के काफ़ी प्लेयर जो है खेलती हैं और स्पिनर हैं तो विकेट्स थोड़े से कम मिलते हैं जो है इनके वेन्यू पे। टॉप पिक्स की बात करें, टॉप पिक्स यानी कि की प्लेयर, इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन सी रहेंगी जो आपकी टीम में होनी चाहिए। Hannah Rowe, Amelia Kerr, Fayden, Jessica Kerr, Nicola Bird, Liza Kasperk, Sarah Jetly और फरा जोन्स। ये बढ़िया बढ़िया आपको मैंने प्लेयर्स बता दिए हैं। स्मॉल लीग की टीम में इन प्लेयर्स को आप लेके जरूर से जा सकते हो। स्मॉल लीग में अगर आप सीवीसी जा रहे हैं ना, हैना रो, अमेलिया कैर, फाइडेन और जो है जेसिका कैर, ये आपको one of the best options मिलती हैं कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। मैं आपको रिकमेंड करूंगा इन्हीं चार में आप कैप्टन वाइस कैप्टन जाओ। ग्रैंड लीग में जा रहे हैं तो बर्ड को ट्राई कर लेना, लीजा कैस्पर कम से कम दो तीन टीमों में आपकी कैप्टन और दो तीन टीमों में वाइस कैप्टन होनी चाहिए। सारा जेटली को भी एक आध टीम में कर लेना। बाकी फरा जोन्स बिल्कुल ही डिफरेंशियल पिक आपको मिलती है, अगर पहले इनकी बॉल आती है ना तो फिर इनको एज अ वाइस कैप्टन आप ट्राई कर सकते हो। यहाँ पर सेंट्रल हिंड्स वोमेन्स की पूरी full score detail, Wellington Blaze women's की पूरी फुल स्कोर डिटेल, दोनों ही टीम की हमने स्कोर डिटेल शेयर करी है, तो आप इन दोनों ही टीम की स्कोर डिटेल भी देख सकते हैं। और मेरे भाई वीडियो को यार लाइक जरूर से करिए, यार आप लोगों के लिए दिन रात मेहनत करके वीडियो बनाते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर से करिए। टेलीग्राम का चैनल अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम का चैनल मेरे भाई आप ज्वाइन करिए। यहाँ पर आपको स्मॉल लीग की टीम, मिनी जीएल की टीम, हर टीम आपको देखने के लिए मिलती है। टॉस की इन्फॉर्मेशन आपको दी जाती है, प्लेइंग इलेवन बताई जाती है। आप जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन चेक कर लो या फिर at the rate royal Indian YouTube भी जो है सर्च करके आप टेलीग्राम पे जुड़ सकते हो। टेलीग्राम पे जुड़िएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा और यहाँ पर बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपको जो है टीम देखने के लिए मिलती है। फेक चैनल्स हमारे नाम से बने हुए हैं तो आपको फेक चैनल्स पे नहीं जाना है। हम अपनी यहाँ पर ड्रीम इलेवन पे थ्री मेंबर और फोर मेंबर की टीम रेडी कर लेते हैं।
नेटेलिया डॉट और फाइडेन आपको दो ऑप्शन मिलती है, मैं आपको रिकमेंड करूंगा दोनों को लेके जाओ भाई, ठीक ठाक ऑप्शन है। मैं यहाँ पर अगर देखूँ ना तो आर बंस एक मुझे अच्छी ऑप्शन लगती है, बाकी होली अर्मिटेज को आप अपनी टीम में लेके जा सकते हो। टी न्यूटन अपने दिन पे अच्छा करके आपको दे सकती हैं और सेम कंडीशन प्लाइमर के भी साथ में अप्लाई होती है। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करूँ, अमिलिया कैर, लीजा कैस्पर, इनको दोनों को मैं डायरेक्टली अपनी टीम में लूँगा। बाकी यहाँ पर हैना रो हमारी टीम में आएंगी, जेसिका कैर को मैंने अपनी टीम में लिया है, सारा जेटली को लिया है, निकोला बर्ड को अपनी टीम में लिया है। दूसरी अगर ऑप्शंस की मैं बात करूँ ना तो देखो अगर जो है सेंट्रल हिंड्स की पहले अगर बॉलिंग आती है तो आर मैर जो है क्लाउडिया ग्रीन, इनको आप अपनी टीम में लेके जा सकते हो। लेकिन फिलहाल अभी जो है मैं यहाँ पर जी अटेंशन को लेके जा रहा हूँ जो कि बैट बॉल दोनों कर लेती हैं और मुझे लगता है कि ये थोड़े से पॉइंट्स देकर जाएंगी। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करूं तो देखो यार अमिलिया केर को 72% लोगों ने कैप्टन किया है, मैं भी इन्हीं के साथ में जाऊंगा। वाइस कैप्टन की अगर मैं बात करूं तो Liza Kasper one of the best आपको ऑप्शन ये दोनों मिलती हैं, मैंने इन्हीं को जो है सीबीसी किया हुआ है। आप यहाँ पर हैना रो को भी साथ में जा सकते हो। टीम प्रीव्यू की बात करें, चार प्लेयर मैंने सेंट्रल हिंड्स के लिए हैं, सात प्लेयर वेलिंगटन ब्लेज के लिए हैं। नेटेलिया डोड है हमारी टीम में, फाइडेन है, होली अर्मिटेज है, आर बंस है, लीजा कैस्पर है, अमिलिया कैर है, जी एटिंगसन है, हैना रो है, जेसिका कैर है, सारा जेटली है और निकोला बर्ड है। टीम मुझे काफ़ी अच्छी और बैलेंस टीम लग रही है। उम्मीद करते हैं ये वीडियो भी जो है आपको दोस्तों काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं चैनल को जो है सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन आएगा उसे आप ज़रूर से प्रेस कर दें। ऐसे ही चैनल को देखते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में।